मोटू लाला में आप लोगों का स्वागत है मित्रो यूट्यूब का एक मात्र ऐसा चानल जहां आपको मिलती है मुफ्त जोतिशिये सला याने की फ्री आस्टरलोजी कंसल्टेशन तो मित्रो अब बात करते हैं मेरे मित्वन राशी वाले मित्रो के माई 2020 के मासिक राशी फलकी मंतली होरिस्कोप प्रोडिक्शन्स फॉर जेमिनाई फॉर में 2020 तो चलिए शुरू करते हैं तो मित्रो सबसे पहले बात करते हैं मेरे मित्वन राशी वाले मित्रो के 1 माई 2020 से 7 माई 2020 के मासिक राशी फलकी आरंब में दिनाक एक से तीन को परिवर्तन बदलाव की संभावना है जो किसी भी शेत्र में हो सकता है सब कुछ होते हुए भी गुप्त चिंता रहेगी पतनी का स्वास परिशानी दे सकता है कारोबार में उतार चड़ाव रहेगा बुद्धी से काम लेंगे तो सफलता और लाब का रास्ता खुलेगा दिनाक चार और पांच को वाद विवाद से बचें कारोबार नौकरी में हालाद बहतर बनेंगे सभी कार बाधा पश्चात हो जाएंगे वाहनादी पर व्याय हो सकता है दिनाक चे और साथ को कारोबार सामान्य रहेगा तो मित्रो अब बात करते हैं मेरे मिथुन राशी वाले मित्रो के 8 मई 2020 से 14 मई 2020 के मासिक राशी फल की आरंब में दिनाक 8 और 9 को स्वास्त के प्रती सच्चेत रहें और खान पान पर नियंतरन रखें दहर और चातोरे से काम लेंगे तो सफल होंगे संघर शक्ती बड़ेगी शत्रू परास्त होंगे दिनाक 10 और 11 को साजेदारी से बचना होगा वरना हानी हो सकती है राज की ये मामले उलजेंगे जिन से चिन्ता होगी ग्रहस्ती में कुछ परेशानी की संभावना है आवेश से दूर रहना होगा दिनाक 12 से 14 तक यात्रा में परेशानी हो सकती है मित्रो आप बात करते हैं मेरे मिथुन राशी वाले मित्रो के 15 मई 2020 से 24 मई 2020 तक के मासिक राशी फल की शुरू में दिनाक 15 और 16 को कारोबार और नौकरी में कुछ तनाव बढ़ सकता है सेवा मुक्ती एवं तबादले का डर लगा रहेगा विद्यारती वर्क के लिए समय अनुकूल रहेगा जन कल्यान के कारेक्रमों से जुड़कर खुशी मिलेगी यात्रा लाब देगी दिनाक 17 से 19 को समय कारे व्यवसाय में लाब और सुक की प्राप्ती में सहयक होगा प्रतिष्ठा में वृद्धी होगी दिनाक 20 और 21 को जो चाहोगे हो जाएगा द्यानिक कारेगती अनुकूल रहेगी धन लाब होगा दिनाक 22 से 24 को व्यय और तनाव बढ़ेगा निरंतर प्रयास से ही कारे होंगे मित्रों अब बात करते हैं मेरे मिथुन राशी वाले मित्रों के 25 मई 2020 से 31 मई 2020 के मासिक राशी फल की शुरू में दिनाक 25 और 26 को यात्रा सफल रहेगी नए संपर्ग भी बनेंगे जो लाब देंगे स्वयम प्रयास से ही आगे बढ़ेंगे वाद विवाद में पलड़ा भारी रहेगा परोपकार की भावना बढ़ेगी दिनाक 27 और 28 को धन की आई चलाई रहेगी परिश्रम करेंगे तो सफल ही होंगे किसी अनपेक्षित व्यक्ती से परिशानी हो सकती है दिनाक 29 से 31 को कारेगती अनकूल रहेगी कारोबारी पहतरी होगी तो मित्रों मैं आशा करता हूँ मैंने आपको उचित जानकारी दी होगी देखते रहेए मोटू लाला इस सैनल को सब्सक्राइब कीजे इस वीडियो को लाइक कीजे और शेयर कीजे और अपने और अपने मित्रों का ग्यान बढ़ाईए और देखते रहेए मोटू लाला अ नामस्टे